नमस्कार अब बात करेंगे पर्यावरण की और प्रदूशन की दिली NCR में प्रदूशन को लेकर आज सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई सुप्रीम कोट प्रदूशन को लेकर सरकार के लचर रवये पर बेहद नाराज है सखत नाराज़गी जताई गई कोट ने दिली NCR के राज्यों को तुरंट बैठक करके समाधार निकालने का एक निर्देश भी दिया इस मामले में अगली सुनवाई बुधवार को होगी दिली पर चाई प्रदूशन की धुंद अभी च्छटी नहीं है हर सुभा के साथ दिली वालों को दम घोंटू हवा में सांस लेना पड़ रहा है सुप्रीम कोट में सुनवाई के दोरान दिली सरकार और केंद्र की तरफ से कोट में हलफ नामा दायर किया गया सुनवाई के दोड़ान सुप्रीम कोर्ट ने प्रदूशन रोकने के सरकारी रवये पर सख्त टिपड़ी की सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया कि एर कॉलिटी मॉनिटरिंग कमिशन आज या कल में NCR के राज्यों के साथ बैठक करें बैठक में पंजाब, दिल्ली, हरियाना और यूपी के मुख्य सचिव शामिल होंगे कोर्ट ने दिल्ली सरकार के जवाब पर नाराजगी जताती हुए कहा कि सरकारी राजस्व के आउडिट पर मजबूर ना किया जाए दिल्ली सरकार आखिर विग्यापन पर कितना खर्च करती है कोट ने केंदर को निर्देश दिया कि दूसरे राज्यों के साथ वो कर्मचारियों को घर से काम करने पर विचार करें इस से पहले दिल्ली सरकार ने अपने हलफ नामे में कहा था कि प्रदोशन रोकने के लिए लॉकडाउन के प्रस्ताव पर वो तैयार है। दिल्ली सरकार ने कहा कि राजधानी का आकार छोटा है। इसलिए अकेले यहां लॉकडाउन लगाने से ज्यादा असर नहीं होगा। इसलिए अन्सियार में भी लॉकडाउन लगाया जाना चाहिए। को आखरी उपाय बताया। कोट ने कहा कि हम बस चाहते हैं कि प्रदूशन कम हो। हमें राजनीती से कोई मतलब नहीं। कोट ने हर्याना और पंजाब को निर्देश दिया कि दो हफ़ते तक किसान पर राली न जलाए। ऐसी कोशिश की जाए। दिल्ली, हर्याना, पंजाब, उत्रप्रदेश और केंद्र सरकारों को अज सुप्रीम कोट से यही लताड पड़ी है कि कागजी रिपोर्ट दिखाने की बजाए हमें ये बताईए कि जमीन पर आपने क्या काम किया है प्रदूशन को रोकने के लिए। इसी के साथ नियाएपीट ने ये भी पूछा कि पराली जलाने के अलावा भी जो प्रदूशन के कारण हैं जैसे कि इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन, गाडियां वगेरा उनके बारे में आखिर आप क्या कर रहे हैं ये भी बताईए। सुप्रेम कोट की सकती के बाद दिल्ली सरकार लगातार हरकत में है। परियावरन मंत्रे गुपाल राई ने मेट्रो, परिवहन विभाग और परियावरन विभाग के साथ बैठक बुलाई। सरकार प्रदूसर्ण से लड़ने के लिए हर कदम अफ़ाने को तयार है। केंद्र सरकार के साथ मिल करके, राज्यों के साथ मिल करके हम इस काम को और आगे बढ़ाना चाहते हैं। सुप्रेम कोट जो भी डारेक्शन देगा उसको भी आगे हम फालो करें। प्रदूशन को रोकने की उपायों पर मन्थन बागी है लेकिन सियासत तेज हो गई है। कॉंग्रिस ने आरूप लगाया कि दिल्ली सरकार और केंद्रे इस पर श्वेत पत्र जारी करें। भाजपा को श्वेत पेपर जारी करना चाहिए कि उन्होंने सिवाए आज इस्तिहार बाजी के आरोप बाजी के ये जो काला परदूशन है उसको दूर करने के लिए क्या किया गया। दिल्ली वासियों के आज जो फेपड़े हैं वो भाजपा और आपकी फेंकू राजनीती की एक बहुत भारी कीमत चुका रहे हैं। आप और भाजपा केवल तारीक पे तारीक की राजनीती करते हैं जब पल्यूशन का मसला आता है और हर साल जो दिल्ली वासियों की स्वास के साथ खेल रचा जाता है उससे कोई सीख नहीं लेते। इस बीच दिल्ली सरकार ने स्कूलों को एक हफते के लिए बंद कर दिया है। घात लगाकर हमला कर दिया और घात लगाकर जब हमला की आतंगवादियों ने उनके काफिले पर, उनके कॉन्वोई पर तो इसमें करनल विपलब त्रिपाथी, उनका आठ साल का बेटा अबीर, उनकी पतनी, तीन QRT के जवान और एक ड्राइवर उनका इसमें निधन हो ग जाए, परताल इस मामले में शुरू हो गई है, असम रैफिल्स की जो टुकडियां है उस खेतर में वो उनको तलाशने का प्रयास कर रही है, हम विस्तार से उस ऑपरेशन के बारे में भी यह आपको बताएंगे, सेना अब इसमें आगे क्या करवाई करती है, लेकिन इस बी में प्रदूशन को रोकने के लिए कारगर कदम उठाए जाएंगे धुंदली धुंदली सी, सुभा और शाम दिवाली के बाद दिल्ली के दिन और रात ऐसे ही गुजर रही हैं, सुभा और शाम एक जैसी धुंदली और जहरिले धुएं से भरी हुई दिल्ली अंस्यार की हवाओं ने ऐसा कोहराम मचाया है, कि सत्ता से लेकर अदालत तक सब कुछ हिल चुका है जी हाँ, मुद्दा ही ऐसा है, दर असल दिवाली के बास से दिली अंस्यार की हवाओं में जहर घुल गया है दिल्ली के आज के एर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो 318 है यानि बहुत ही घटिया स्रेणी में आता है और इस बक्त मैं उस जगह पर मौजूदू जहां से सत्ता चलती है देश की ज़र आप देखें सामने की तरफ जो राष्टपती भवन है उसके आसपास स्मॉक की ऐसी चादर है कि जो राष्टपती भवन है वो भी काफी धुंदला दिखाई दे रहा है जहरीली हवा से जंग के लिए दिल्ली में जगह जगह इसी तरह की स्मॉक गन लगाई गई है इससे पानी का छड़काओ किया जाता है ताकि प्रदूशन का जहर कुछ कम किया जा सकी बढ़ते प्रदूशन को कम करने के लिए आखिर इमर्जिंसी मिटिगेशन मेजर लगा दिये गए हैं जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे पीछे के स्मॉक गन जो है जिससे पानी छड़का जाता है ये दिल्ली एंजियार के कई जगहों पे लगा दी गई है साथ साथ करेगी सुप्रीम कोट की सकती के बाद दिल्ली सरकार ने आनन फानन में कुछ बड़े फैसले किये इन फैसलों के साथ हलकी हवा और धूप की वज़ा से जहरीली हवा का असर कुछ कम हुआ है दिल्ली में एर पॉलिटी इंडेक्स लगाता सुधर रहा है पिछले चार दिन सके सुभा साइकल के सवारी करने वाले लोग भी ऐसी ही मुश्किल छेल रहे हैं हम लोग रोज साइकल चलाते हैं बट दिवाली के बाद थोड़ा टाइम रुख गए थे क्यूंकि आखों मेरिटेशन और थ्रोट में वगरा जादा था बट अब थोड़ा डिफरेंस है साइकलिंग के दौरान मैंने ये नोटिस किया है कि सरदियों के टाइमी पॉल्यूशन का इशू जो एक दम से हाई पो विजाता है जिसका सही रिज्यूम रेटारिंग रूम और डॉमिट्री है और इसके दूसरी तरफ क्याफेटेरिया है अब मानने परधानमंत्री एयर कॉनकोर्स याने प्रतम तल की ओर आगे बढ़ रहे हैं इस प्रथम तल पर भी वे एसकेलेटर्स के माध्यम से ही पहुँच रहे हैं हम इस वक्त उस एसकेलेटर के सामने हैं जहां कुछी देर में माननी प्रदान मंत्री हमारे सामने होंगे सभी नागरिक सुविधाओं को इस बिल्डिंग में अंतराश्टी स्तर पर संजोया गया है माननी प्रदान मंत्री एर कॉनकोर्स पर साथ में हैं रील मंत्री अश्मिनी वैश्णाओं आने के बाद दाहिनी और एर कॉनकोर्स की तरफ इस एर कॉनकोर्स में यात्रियों को ट्रेन का इंतजार करते समय परेशानी नहीं होगी क्योंकि यहां उनके बैठने की बहतरीन व्यवस्थाएं जुटाई गई हैं मननोर एंजन के लिए बड़े इस आकार के LED स्क्रीन लगाए गए हैं और यहीं पर होंगी एक से एक बढ़कर स्वादिस्ट बेंजनों की दुकाने जो तकरीबन अगले महीने दिसंबर में शुरू हो जाएंगी इस एर कॉनकोर्स में यह यूँ कहें कि इस एर कॉनकोर्स कम लाउंज में इतनी जगह है कि यहां एक साथ साथ सो यातरी एक साथ बैठ सकते हैं मानने प्रधानमंत्री इस समय अब लोकन कर रहे हैं भोपाल के नए रानी कमलापती रेलवे स्टेशन के और यह सीडी तस्वीर है आपको दिखा रहे हैं इस समय रानी कमलापती रेलवे स्टेशन है यह भोपाल का पब्लिक प्राइविट पार्टनर्शिप के तहट भारत का पहला अंतरराष्ट्रियस तर का रेलवे स्टेशन है जिसका पुनर निर्मान और पुनर विकास ज़ुए ज़ाधा जानकारी के लिए आपको सीधे मेरे सहयोगी रवीश पाल सिंग हमारे साथ रानी कमलापती रेलवे स्टेशन अगर हम मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहां की बात करें रवीश तो ये कहा कि आखरी हिंदू रानी थी जिनके नाम पर अब इस रेलवे स्टेशन का नाम पड़ा है क्या-क्या ऐसी सुविधाएं हैं यहाँ पर ज नाम पर इस बना है और अगर हम बात कलते हैं कि कैसे यह देश पे बाकि रेलवे स्टेशनों से अलग है तो उसके लिए सबसे पहले आपको बता दूं कि यह देश का पहला एल्वे स्टेशन है वारत का जिसको पाइस का जी एम रेटिंग मिली है क्योंकि यह एक तरीके से स मइजिए इका फ्रेंडी रिए मस्टेंशन है यहां पर रैल ऐसे पर चैसन पर यह दि पूरा पलोड है और लिए टायाजकर है यह देश की और इस देश्टा के से विंगर शेव जिन यात्रियों को यहां से ट्रेंज पकड़नी है और अपने गंतंदे की और जाना है वो सीधे इस एर गॉंपोर्स के जरीए जाएंगे जो की देश का पहला एर गॉंपोर्स वाला रेल्डे स्टेशन है यह रामी कमलापती और जिने यहां पर ट्रेंज अपनी छोड़नी ह जो कि देश में कहीं और महीं है और इस एर कॉंपोर्स में 900 यात्री ना केवल बैट करके अपनी ट्रेंटों का इंज़ार कर सकेंगे बल्कि अगर उन्हें यहां पर बूख लगती है तो उनके लिए खानपान की वर्फता रहीगी इस तरीके से एरपोर्स पर LED स्क्रीन पे स्लाइट की जानकारी मिलती है कमोबेश वैसे ही इस तीन यहां एर कॉंपोर्स पर लगाई गई है यात्री यहां बैट करके लगतार अपनी ट्रेंटों की स्टिपी की जानकारी ले सकेंगे और तब से बड़ी बात यह पूरा रेल्वेश टेशन यादी मुझा अधार बा प्रवेश मार्ग है और यात्री बिना किसी तमस्क्राइट के बिना भीगे हुए लेट्फॉर्म की होते हुए तीवे अपनी ट्रें तक चले जाएंगे यह तो नया स्केशन बना है इसमें यात्री के लिए जो तबसे बड़ी बात है यह पूरी तरीके से एर संडिशन है प्रवेश मार्ग है और यात्री एर कंडिशन से सिर्फ तभी बहार आपाएंगे जब वो अपनी प्रेन को पकड़ने के लिए प्रेट्फॉर्म तक पूंचेंगे बिटिंग लाउंच से लेकर के सोचाला हो या फिर जो मुख्य प्रवेश मार्ग है वह से लेकर के जब उ जो कि मौतम के हिसाब से काम करती है इते लिए पासी स्टेशन से चापी अलग है वैसे भी जब हम बात करते हैं तो रानी कमलापती रेल्वेश स्टेशन बेश का पहला आये तो सर्टिफाइड रेल्वेश स्टेशन था जब यह अपने पुराने नाम के साथ बनकर तयार लेकिन यह सबसे बड़ी बात है वो यह की आने वाले समय में भोपाल मेट्रो इसकी रेल्वेश स्टेशन के सामने से निकलेगी तो यात्यों के लिए एक तरीके से चनेक्टिविटी और बहतर हो जाएगी कि वो सीधे मेट्रो से उतर कर रेल्वेश स्टेशन के अंदर दा अब प्रीमियम ट्रेंज की बात कर रहे हैं सफाई के लिए सफाई के लिए जो यहां पर अलग-अलग उपाई किये गए है पब्लिक प्राइविट पार्टनर्शिप का हिस्सा है यह रेल्वे स्टेशन और इसकी तरज पर और इस तरह के रेल्वे स्टेशन बनेंगे तो तरह से यह पाईलिट प्रोजेक्ट है देश के अलग-अलग हिस्सों के लिए रवीश बिल्क प्रोजेक्ट होगा किसी यह पाई प्राइविट प्राइवेट पार्टनर्शिप के ताफ तो बना ही है आज साल का कॉन्ट्रेक्ट है एंग्यमेंट ताइन हूँआ है जो पहला इसा रेलवे टेशन बन गया है जहां पर करीब एक तो सब्तर हाई रिजॉलूशन पीसी टीवी कैमरे लगाए गए है जो करीब चाल लाक स्वाइर फीट जो चेत रफल है इस रेलवे टेशन उसके आप पास का उसके चप्ते चप्ते पर नज़ा रखेंगे और इस पुरिवे टीशों बिढाए रहेंगी जैसे हमने आमचा पर एर्पोर्ट पर देखी है यहां पर वीडियाए पी लाउंज असा बनाया गया है जो कि आमचा पर एक पर एक तो बहुता है यहां पर बैटके यात्री अपनी प्रेनों के दजार कर सगेंगे वीडियाटी उनके लिए TV स्क्रीन के जरीए भी और किताबों की जरीए भी उन्हें उपलक्त कराई जाएगी तो हर तरह से लिखा जाए तो यह रेल्वे स्केशन यात्रीयों के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-स-परदावरण के अनुकूल भी रहने जा रहा है मद्द पदेश के लिए सब्सक्राइब करेंगे अभी मौाइना उनका चल रहा है प्रदान मंत्री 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 आ चुके है अभी वादन फिकार कर रहे हैं और यह भव्य तस्वीरे समय रानी कमलापती रेल्वे स्टेशन की भोपाल में साढ़े चार सौ करोर रुपए की लागत से पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप में बना है यह रेल्वे स्टेशन और जैसा आप इस तस्मीर पे देख सकते हैं जो अलग-अलग सोलर पैनल्स लगाए गए हैं क्लीन एनर्जी और प्रदान मंत्री समय जैसा मेरे सहियोगी बता रहे थे मंच पर है प्रदान मंत्री लोगों की आगवानी करते हुए उनके स्वागत को स्वागत सदकार करते हुए प्रदान मंत्री के साथ मंच पर मौजूद प्रदान मंत्री के साथ मंच पर मौजूद दर्शक दिर्गा में सबसे आगे की पंक्ती में विवेक जोहरी मंच पर मानेनी प्रदान मंत्री यहां बैठे सभी लोगों के सामने अवलोकन करते हुए जी और इसी के साथ यहां पधारे मानेनी सांसर मानेनी मंत्री गण वा मानेनी विधाय को और अतितियों का हम एक बार फिर हार्दे कभी नंदन करते हैं अब हम आगरे करते हैं मानेनी रेल मंत्री श्री अश्वनी वैश्नव जी से कि वो मानेनी प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को रानी कमलापती जी की प्रतिमा वश्वल भेट करने के कृपा करें धन्यवाद श्रिमान इस गरिमामई सभा में गणमान्य अतितियों के स्वागत ही तू हम शब्द पुष्प अर्पित करने के लिए कारक्रम के द्वितिय प्रक्रम पर स्वागत उत्बोधन के लिए आमंत्रित करते हैं माननिय रेल मंत्री श्री अश्विनी वैश्नव जी को परमादर निय प्रदान एक छोड़ा सा ब्रेक लेंगे हम यहां तुरंद होंगे हाजर देखते रहिए आज तक आज तक बेमिसाल बीसाल झाल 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 झाल